हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त एक्सप्लोर के बी फोर्टी सिक्स। आज हम यूएस ग्लोबल stock market की बात करेंगे। तो ग्लोबल stock market में जब थर्सडे को थैंक्स गिविंग डे था यूएस में, तो उस दिन के बाद दूसरा दिन जब मार्केट खुला तो उसमें क्या देखने को मिला इसकी बात करेंगे। तो यहाँ पे ये लिंक्डइन की लिमिट की एक वेबसाइट है, उस पर लिखा गया है कि जो ना जो उसमें लिखा गया है जो नास्डेक था वो Closed हुआ है lower as investor eye Black Friday sales and चौबीस को China covid infection. तो जो नास्डेक है वो अपने जो वो Lower में बंद हुआ क्योंकि जो Black Friday Black Friday का जो सेल्स था और जो China में कोविड का जो इन्फेक्शन है उसकी वजह से आज ये देखने को मिला। तो नास्डेक जो है वो Closed हुआ lower I lower as investor eye Black Friday sales और China covid infection की वजह से हमें यूएस में आज मार्केट स्लो देखने को मिला। ये Wall street का आप देख सकते हो कि ये Wall street का मार्केट है। तो Wall street के मार्केट में जो Nasdaq Nasdaq है, जो यूएस का जो वॉल एक इंडेक्स है, वो फ्राइडे को Lower लो में बंद हुआ। On the US exchanges exchange the volume was 454 billion shares as compare to 11.25 billion full session average over the last 20 trading day. तो लास्ट जो 20 ट्रेडिंग डेज है उसमें 11.25 बिलियन का जो फुल सेशन शेयर्स आज ट्रेड करने को मिला, वही कल 4.54 बिलियन ही हमें शेयर्स ट्रेड करते हुए देखने को मिले हैं। तो जो investors है वो, वो वो Black Friday sales को देख रहे थे और जो कोविड नाइन्टीन के केसेस है China में वो उस, उसकी चिंता में जो Nasdaq है आज फ्राइडे के दिन Lower में बंद हुआ। और जो एप्पल जो एप्पल कंपनी है उसका जो एप्पल कंपनी में जो प्रेशर है हॉलीडे शॉर्टेज के दरमियान, तो वो भी हमें देखने को मिला according to the news agency Reuters की मदद से। द फॉलोइंग द न्यूज़, तो ये जो न्यूज़ है जो रिड्यूस कर देगा iPhone shipment from the Foxconn plant in China this month, Apple in two percent fell. तो जो China में जो फॉक्सकॉन का प्लांट है वो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन की वजह से वहाँ पे जो आईफोन का जो शिपमेंट्स है, आईफोन जो फ़ोन्स है उसकी शिपमेंट घट हो घट जाएगी, उसकी वजह से आज एप्पल के Share में दो परसेंट की जितनी गिरावट देखने को मिली। और ये जो सेशंस है वो मेनली फोकस करता है रिटेलर्स को as a Black Friday sales, और जो किक ऑफ हुआ था यस्टरडे, यस्टरडे में जो Black Friday sales है वो किक ऑफ हुआ था, उसकी वजह से ये देख सकते हो। और however the crowd crowd outside store was thin on traditionally busiest shipping day of the year due to inclement weather. और ये जो बिजिएस्ट शॉपिंग, ये जो कल जो परसों जो थैंक्स गिविंग डे था यूएसए में, उसकी वजह से ये आउटसाइड स्टोर में फुल क्राउड देखने को मिली। तो यूएस का जो रिटेल स्टॉक है वो वो बैरोमीटर बन गया है कंज्यूमर के कॉन्फिडेंस पे और इन्फ्लेशन से कि बाइट की वजह से। सो फार दिस ईयर, और इसकी वजह से जो एस एन पी फाइव हंड्रेड जो इंडेक्स है वो डाउन हुआ है little over thirty percent, while S and P five hundred index है वो फॉलन हुआ है पर फिफ्टीन परसेंट दिस ईयर। मतलब इस साल एस एन पी फाइव हंड्रेड का जो कल रिटेल इंडेक्स वो पंद्रह तीस परसेंट डाउन हुआ है और S and P five hundred है वो आज फिफ्टीन परसेंट डाउन हुआ है। तो Share है जो रिटेलर्स के उसने टारगेट किया है, Target Corp, Macy Inc, Best Buy को, वो मिक्सड है। वाइल जो S and P five hundred consumer dictionary index है वो राइज हुआ है स्लाइटली न्यूज़ रिपोर्टर की रिपोर्ट की वजह से। और जो फ्राइडे जो जब फ्राइडे मार्केट खुला after the Thanksgiving day holiday की वजह से, तो वो उसने जो वॉल्यूम है उसका वो लो देखने को मिला, ट्रेडिंग का जो वॉल्यूम है उसमें।
ऑन द यूएस एक्सचेंज जो वॉल्यूम था वो 454 बिलियन शेयर्स था as compared 11.24 25 billion full shares over average 20 trading day के दरमियान। और जो स्टार्ट करेगा नेक्स्ट वीक पे तो इन्वेस्टर का फोकस रहेगा मेनली रिटेल सेल्स पे, China new US Covid outbreak पे, और जो फेडरल रिजर्व है उसका जो नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा उसके ऊपर जो इन्वेस्टर का अपना स्टार्टिंग का जो नेक्स्ट वीक है उस पर डिपेंड करेगा। उसके बाद है जो वॉल स्ट्रीट का जो मेन इंडेक्स है उसने स्ट्रांगली रैली बना दी है अक्टूबर लो में। और जब अक्टूबर में वो सबसे लो था उसके बाद जो S and P five hundred index है वो मोर देन 15% बूस्ट हुआ है, better than expected earning session में। और मोर रिसेंटली ऑन हॉप्स तो लेस एग्रेसिव इंटरेस्ट जो यूएस फेडरल के रिजर्व के जो लो इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा उसकी न्यूज़ आने की वजह से ये देखने को मिला है। According to the analyst there is a 71% chances the Fed will increase it key benchmark rate by 15 point basis point. Okay, तो वो 50 पॉइंट तक जो फेडरल रिजर्व है वो 50 बेसिस पॉइंट्स पे अपना दिसंबर में रेट <coughs> रेट हाइक कर सकता है। और जो रेट है वो जून ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में पीक पे आ जाएगी। इसकी वजह से जो डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज है वो 152 पॉइंट राइज हुआ था। और कहाँ पे बंद हुआ था? 34,347.03 पे बंद हुआ। ऐसे ही जो एस एन पी 500 है वो लॉस्ट हुआ था 1.14 पॉइंट्स और 0.03% और कहाँ पे बंद हुआ? चार, four, four thousand and twenty six point one two पे बंद हुआ। वहाँ जो नास्डेक कॉम्पोजिट है उसमें भी 58.96% का ड्रॉप हुआ और वो 11,226.36 पे बंद हुआ। ऑल थ्री इंडेक्सेस है, ये जो यूएस के जो थ्री इंडेक्सेस है वो एंडेड हुए थैंक्स गिविंग वीक पे गेन, उसमें थैंक्स गिविंग वीक जो वीक का जो एंड है उसमें गेन देखने को मिले लीड बाय डाउ की वजह से, जो राइज हुआ था 1.78%। जो ये जो यूएस मार्केट है वो आज इंडिया में क्लोज हुआ 1 पीएम पे और वहाँ पे वो क्लोज होता है और थर्सडे को after the Thursday Thanksgiving holiday. तो ऐसे ही ग्लोबल मार्केट की न्यूज़ और इंडियन मार्केट के शेयर मार्केट की न्यूज़ जानने के लिए आप मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए एक्सप्लोर के बी फोर्टी सिक्स को। Thank you guys.